नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग BTSC ANM Case के बारे में सारी डिटेल्स बताने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी कमेंट्स करके, मैसेज करके पूछ रहे थे इस केस में क्या कुछ हुआ है। जैसे कि आज इनकी LPA और जो CWJC की सुनवाई है, ये आप सबको पता है कि पटना हाई कोर्ट में जो केस चल रहे हैं उनकी आज डिसीजन है, तो क्या कुछ निकल कर आने वाले हैं, सारी जानकारियाँ हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो के आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। क्या कुछ होंगे इसमें, बहाली का प्रोसीजर क्या कुछ रहने वाले हैं, आज क्या इसका क्लियरेंस आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं इस फैसलों के लेकर कि आपका जो इतने सुनवाई हुए हैं, तो क्या आज जो सुनवाई होंगे उसके बाद आप लोगों को फाइनली जो सुनवाई है वो माना जाएगा या क्या कुछ होने वाले हैं, वो सारी हम जानकारियाँ आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। तो हम इस केस के बारे में यदि हम बात करें तो जैसे कि आप सबको इंतज़ार है कि इसका जो फाइनल सुनवाई है कब हम सबको देखने को मिल सके। सारे अभ्यर्थी इस सुनवाई की सुनने के लिए आतुर है, चाहे वो क्वालिफाई वाले अभ्यर्थी ही क्यों ना हो जो एग्ज़ाम में पास हो गया है, भले ही उसकी सुनवाई आज नहीं है, लेकिन वो भी जानने का इच्छुक है। और जो चाह रहे हैं जिन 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 सब के द्वारा जिनका पक्ष था CWJC number, वो भी चाह रहे हैं कि आज इनका फाइनली सुनवाई आ जाए। और आयोग तो जल्दी में है ही कि जल्द कब इसकी प्रक्रिया को पूरा करके हम नया जो बहाली का प्रोसेस है उसको आगे कंटिन्यू करें। तो आज आप लोगों का जैसे हम बात करें तो इस केस की आप जैसे हम अभी जो पटना हाई कोर्ट का ऑफिशियली वेबसाइट पर है, तो इस केस का जो सीरियल नंबर अभी जो शो कर रहा है वो मतलब अभी भी फ़िलहाल 26 शो कर रहे हैं। तो आज आप लोगों को इसका फाइनल ये नहीं है कि आप लोगों का आज इस केस के फाइनल डिसीजन मिल जाएगा या आज के बाद आपको बहाली की जो प्रक्रिया है वो आगे शुरू कर दिया जाएगा। कोर्ट में ऐसा कुछ नहीं होता है, ऐसा नहीं है कि आपको एक दिन दिया गया और एक ही दिन में इसका सारा जजमेंट, सारा प्रक्रिया, सारा कुछ आपको देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि यही दो केस रहते तो डिसीजन दे भी सकते थे, लेकिन इस दो केस के बाद और LPA case जो एक है क्वालिफाई वाले अभ्यर्थी का वो छूट रहे हैं। वैसे इसको इग्नोर भी करें तो उसका मुद्दा और जो आयोग का मुद्दा बिहार सरकार का, दोनों का मुद्दा एक ही है, तो किसी एक पर डिसीजन देने का मतलब कि दोनों का डिसीजन हो गया, क्योंकि दोनों उसी प्रोसीजर का लगभग चाह रहे हैं। वैसे आयोग की बात करें तो आयोग कोर्ट के पास गया है, उसका कोई ऐसा इंटेंशन नहीं है कि क्या करेंगे, किसकी बहाली की प्रोसेस प्रोसेस में लाया जाएगा, किस अभ्यर्थियों को बहाली में काउंसलिंग के लिए बुलाए जाएंगे, तो ये आप कोर्ट पे ही छोड़े हैं। तो आज आप लोगों को इसकी जो कह सकते हैं सुनवाई देखने को मिलेंगे, लेकिन ये भी नहीं कह सकते हैं कि फाइनल आपको डिसीजन आज ही आपको मिल जाएगा कि आज के बाद जो बहाली का प्रो प्रक्रिया है उसको कल से शुरू कर दिया जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी के जैसे कमेंट्स और मैसेज आ रहे थे कि क्या सर कल से काउंसलिंग का सारा कुछ शुरू होंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि कल से आपकी काउंसलिंग होने लगेंगे। कोर्ट में मामला चल रहा है तो हो हो सकता है कि इसकी जो सुनवाई है वो मतलब लास्ट में हो और ज़्यादा देर सुना ना जाए, क्योंकि इसकी सीरियल नंबर छब्बीस है। तो बहुत बार ऐसे भी होता है कि छब्बीस के बाद वाले भी केस को हो जाता है, लेकिन इतने तक कभी कभी नहीं भी होता है, तो कुछ कह नहीं सकते हैं। आपको शाम में इसके रिगार्डिंग पूरी डिटेल्स में हम आपको जानकारी देंगे कि क्या कुछ हुआ इस केस में सुनवाई में और क्या क्या इसका अगला जो इसकी फैसला का जो यदि हेयरिंग दिया जाता है तो उसके बारे में भी बताएंगे, या इसका क्या कुछ फैसला निकल कर आते हैं इस सुनवाई में, तो वो भी हम आपको शाम तक सारा कुछ पटना हाई कोर्ट का ऑफिशियली वेबसाइट पर अपडेट कर दिया जाएगा। आज फ़िलहाल इसका जो सुनवाई है वो अगर हो जाते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं कर सकते हैं श्योरली कि होंगे ही, क्योंकि इसका कॉज लिस्टेड सीरियल नंबर छब्बीस शो कर रहे हैं, तो छब्बीस आए तो थोड़ा सा समय लगेगा, ऐसा नहीं कि स्टार्टिंग में ही इनकी सुनवाई हो जाएंगे। तो जो कुछ भी होगा वो सारी जानकारियाँ आपको मिलते रहेंगे इस चैनल के माध्यम से। तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें। और यदि हम बात करें आपकी जो आगे की प्रोसीजर का, तो वो कोर्ट आयोग को सौंपेंगे कि इस तरीके से आपको बहाली का प्रक्रिया अपनाना है, तो उस तरीके से आयोग अपना काम पूरा करेंगे। तो इसमें आप लोगों को बहुत ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आयोग और अब कोर्ट में तो मामला चली गया है, तो अब यही दो कोर्ट ही डिसीजन करेंगे कि, कि कैसे प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाए। और शाम तक आपको जो भी नई सूचना आते हैं तो वो सारी जानकारियाँ हम आप तक ज़रूर साझा करेंगे। Thank you.